नमस्कार दोस्तों, Hindi Sadhan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में BPSC शिक्षक भर्ती के लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर मैं उपस्थित हुई हूँ। वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आइए शुरू करते हैं प्रश्नों के क्रम को। पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान की रचना में निम्नलिखित में से किसने सर्वाधिक गंभीर प्रभाव छोड़ा है? ऑप्शन है ब्रिटिश संविधान, संयुक्त राज्य अमेरिका का संविधान, आयरलैंड का संविधान, भारत सरकार अधिनियम 1935। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, भारत सरकार अधिनियम 1935 सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत में संपत्ति के अधिकार को अब माना जाता है। ऑप्शन है मौलिक अधिकार, कानूनी अधिकार, नैसर्गिक अधिकार, राजनीतिक अधिकार। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, संपत्ति के अधिकार को अब भारत में कानूनी अधिकार माना जाता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा की संधीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन है Sardar Vallabh Bhai Patel, doctor B R Ambedkar, sir Alladi Krishna Swami Ayyar, Pandit Jawaharlal Nehru. Option चौथा सही हो जाएगा, पंडित जवाहरलाल नेहरू। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, भारत की संधीय प्रणाली किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित की गई थी? ऑप्शन है government of India act 1919, government of India act 1935। तो यहाँ पर आप दो ऑप्शन देख लीजिएगा, लेकिन इसका सही उत्तर जो हो जाएगा वह सही उत्तर होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। शासन की संधीय प्रणाली इस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित की गई थी, तो इसको आपको याद रखना है। आइए दो ऑप्शन और है जो उसको भी देख लेते हैं। दो ऑप्शन और है, इंडियन काउंसिलिंग एक्ट 1909 और चौथा ऑप्शन इसमें का है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अंठावन। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के मौलिक अधिकारों के अंतर्गत इनमें से क्या सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन है भारत की स्वतंत्रता का अधिकार, विधि के समक्ष समता का अधिकार, संवैधानिक उपचार का अधिकार, समान काम के लिए समान वेतन का अधिकार। आप ही बताने की कोशिश करें कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, समान काम के लिए समान वेतन का अधिकार।
कुछ प्रश्नों को आप भी अपने मन ही मन उत्तर देने की कोशिश करें और अब आपने कितना सही उत्तर दिया है, कॉपी और पेन लेकर ज़रूर बैठे और ये देखें कि आपका स्कोर कितना जा रहा है। अगर आपने कॉपी पेन नहीं लिया है तो अभी से ज़रूर ले लीजिए। प्रश्न अगला है, निम्नलिखित में से वह अधिकार कौन सा है जिसकी गणना भारत के संविधान में नहीं की गई है, लेकिन जिसे उच्चतम न्यायालय ने मौलिक अधिकार बताया है? तो यहाँ पर ऑप्शन है निजता का अधिकार, विधि के समक्ष समता का अधिकार, अस्पृश्यता का उन्मूलन, एसोसिएशन या संध, यूनियन बनाने का अधिकार। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, निजता का अधिकार। अगला प्रश्न है, कोई व्यक्ति भारतीय नागरिक नहीं होगा यदि वह, ऑप्शन है विदेश में पाँच वर्ष से अधिक रहा हो, विदेशी न्यायालय द्वारा दंडित किया गया हो। अगला ऑप्शन है स्वेच्छा से दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर चुका हो, दूसरे देश में रोजगार स्वीकार कर चुका है। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, स्वेच्छा से दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर चुका है। अगला प्रश्न है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा किसे कहा था? ऑप्शन है समानता के अधिकार को, शोषण के विरुद्ध अधिकार को, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को, धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार को। तो यहाँ पर जो ऑप्शन हो जाएगा, तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा कि डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान के हृदय और आत्मा संवैधानिक उपचारों के अधिकार को कहा है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, भारतीय संघ राज्य क्षेत्र का दैनिक प्रशासन किसके द्वारा संचालित होता है? ऑप्शन है राष्ट्रपति, राज्यपाल, गृह मंत्री, उपराज्यपाल। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, उपराज्यपाल। भारतीय संघ राज्य क्षेत्र का दैनिक प्रशासन उपराज्यपाल के द्वारा संचालित होता है। अगला प्रश्न है, उच्चतम न्यायालय द्वारा कितने प्रकार की रीट जारी की जा सकती है? ऑप्शन है दो, तीन, पाँच, छः। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, पाँच प्रकार के की रीट जारी की जा सकती है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, मूलभूत अधिकारों की सूची में से किस संविधान संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को हटाया गया? ऑप्शन है बयालीसवां संशोधन, बासठवां संशोधन, चौवालीसवां संशोधन, तियालीसवां संशोधन। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, चौवालीसवां संशोधन के द्वारा संपत्ति के अधिकार को हटाया गया।
अगला प्रश्न है, भारत में वैध प्रभुसत्ता निहित है। ऑप्शन है राष्ट्रपति में, न्यायपालिका में, मंत्रिमंडल में, संविधान में। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, भारत में वैध प्रभुसत्ता संविधान में निहित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक अधिकार नहीं है? ऑप्शन है मत देने का अधिकार, जीवन का अधिकार, चुनाव लड़ने का अधिकार, सरकार के अधिशासी निकायों के पास शिकायत करने का अधिकार। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, जीवन का अधिकार, यह राजनीतिक अधिकार नहीं है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन है Pandit Jawaharlal Nehru, doctor Rajendra Prasad, Mahatma Gandhi, B R Ambedkar. Option चौथा सही हो जाएगा, डॉक्टर बी आर अंबेडकर. अगला प्रश्न है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से वह शब्द कौन सा है जिसका समावेशन संविधान के बयालीसवां संशोधन अधिनियम 1976 के माध्यम से नहीं किया गया था? ऑप्शन है समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, गरिमा, निष्ठा। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, गरिमा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, विश्व में सबसे बड़ा संविधान किस देश का है? ऑप्शन है भारत, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस। तो विश्व में सबसे बड़ा संविधान भारत का है। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान में संवैधानिक उपचार का अधिकार निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में दिया गया है? ऑप्शन है तीस, इकतीस, बत्तीस या पैंतीस। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, बत्तीस। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्थिति में बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट जारी की जाती है? ऑप्शन है संपत्ति की हानि, अतिरिक्त कर की वापसी, दोषपूर्ण पुलिस नजरबंदी, भाषण की स्वतंत्रता का उल्लंघन।
ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, दोषपूर्ण पुलिस नजरबंदी। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? ऑप्शन है Mahatma Gandhi, B R Ambedkar, Jawaharlal Nehru, B N Rao. Option दूसरा सही हो जाएगा, बी आर अंबेडकर। अगला प्रश्न है, मंत्रिमंडल पद्धति तथा सामूहिक जिम्मेदारी निम्नलिखित में से किस देश की देन है? ऑप्शन है Ireland, United States, Bharat, Britain. Option चौथा सही हो जाएगा, ब्रिटेन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा निजी स्वतंत्रता का एक आधार है? ऑप्शन है परमादेश, बंदी प्रत्यक्षीकरण, अधिकार परीक्षा, उत्प्रेषण। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, बंदी प्रत्यक्षीकरण। अगला प्रश्न है, मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए निम्नलिखित में से किसी न्यायालय द्वारा क्या जारी किया जा सकता है? ऑप्शन है डिक्री, अध्यादेश, समादेश, अधिसूचना। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, समादेश यानी रिट। अगला प्रश्न है, भारत में राजनीतिक शक्ति का स्रोत है। ऑप्शन है संविधान, संसद, संसद और राज्य विधानसभाएं, हम लोग अर्थात जनता। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, भारत में राजनीतिक शक्ति का स्रोत है हम लोग अर्थात जनता। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था? ऑप्शन है doctor B R Ambedkar, doctor Rajendra Prasad, doctor V N Rao, Pandit Jawaharlal Nehru. Option दूसरा सही हो जाएगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला प्रश्न है, हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है? ऑप्शन है England, USA, Canada, Australia. Option दूसरा सही हो जाएगा, यूएसए से हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा की धारणा को लिया गया है।
अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान अपनाया गया था। ऑप्शन है 26 जनवरी 1950 को, 26 जनवरी 1946 को, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो भारतीय संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संविधान का अनुच्छेद एक भारत को घोषित करता है। ऑप्शन है संधीय राज्य के रूप में, अर्धसंधीय राज्य के रूप में, एकात्मक राज्य के रूप में, राज्यों के संघ के रूप में। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, राज्यों के संघ के रूप में संविधान का अनुच्छेद एक भारत को घोषित करता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस अभिव्यक्ति का प्रयोग नहीं किया गया है? तो नहीं किया गया है किसका? ऑप्शन है सर्वसत्ताधारी लोकतांत्रिक गणराज्य, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष संधीय। तो आप किसी भी प्रश्न को जब भी पढ़ें तो प्रश्न को अच्छा से पढ़ें, क्योंकि कई बार हम इन इस जो नहीं शब्द है इस पर ध्यान नहीं देते हैं और प्रश्न को जानते हुए भी हमारा उत्तर गलत हो जाता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, प्रश्नों को आपको ध्यान से पढ़ना चाहिए। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, संधीय। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिस अभिव्यक्ति का प्रयोग नहीं किया गया है वह है संधीय। अगला प्रश्न है, भारत में संघराज क्षेत्रों की संख्या है। ऑप्शन है पाँच, सात, नौ, छः। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, सात। अगला प्रश्न है, संविधान बनाते समय निम्नलिखित में से कौन सा आदर्श प्रस्तावना में शामिल नहीं किया गया था? ऑप्शन है स्वतंत्रता, समता, समाजवादी, न्याय। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, समाजवादी। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है? ऑप्शन है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, भाषण तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, उपयुक्त सभी। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, संपत्ति का अधिकार, यह मौलिक अधिकार के अंतर्गत नहीं आता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद संशोधन द्वारा प्रस्तावना में दो शब्द समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष जोड़े गए थे? ऑप्शन है अट्ठाईसवें संशोधन, चालीसवें संशोधन, बयालीसवें संशोधन या बावनवें संशोधन। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, बयालीसवां संशोधन में के प्रस्तावना में दो शब्द समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष जोड़े गए थे।
आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, निम्नलिखित में से देश का सबसे बड़ा कानून कौन सा है? ऑप्शन है भारतीय दंड संहिता, भारतीय संविधान, सिविल प्रक्रिया संहिता, आपराधिक प्रक्रिया संहिता। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, भारत देश का सबसे बड़ा कानून भारतीय संविधान है। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान में मौलिक अधिकार ऑप्शन है मूल संविधान का हिस्सा थे, चौथे संशोधन द्वारा जोड़े गए थे, संसद द्वारा उन्नीस सौ बावन में जोड़े गए थे, बयालीसवें संशोधन द्वारा जोड़े गए थे। तो भारत के संविधान में मौलिक अधिकार ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, मूल संविधान का हिस्सा थे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस सन में भारतीय नागरिकों के मौलिक कर्तव्य संविधान में शामिल किए गए थे? ऑप्शन है उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ उनासी, उन्नीस सौ इक्यासी। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, उन्नीस सौ छिहत्तर। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुसार जीवन का अधिकार एक राजनीतिक अधिकार है, आर्थिक अधिकार है, मौलिक अधिकार है, धार्मिक अधिकार है। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, मौलिक अधिकार है। जीवन के अधिकार को मौलिक अधिकार भारतीय संविधान के अनुसार कहा गया है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद चौदह भारतीय नागरिकों को गारंटी देता है। ऑप्शन है कानूनों की समान सुरक्षा की, कानून के सामने समानता की, आर्थिक संसाधनों के समान वितरण की, कानून के सामने समानता और कानूनों की समान सुरक्षा की। तो ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, कानून के सामने समानता और कानूनों की समान सुरक्षा की। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट में बताते रहिएगा और लाइक अभी तक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। Hindi Sadhan चैनल ये आपके लिए। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के पद को भरने के लिए निर्वाचन का आयोजन निम्नलिखित में से कौन करता है? ऑप्शन है भारत का उपराष्ट्रपति, भारत का निर्वाचन आयोग, भारत के मुख्य न्यायमूर्ति, भारत का अटॉर्नी जनरल। ऑप्शन हो जाएगा कौन सा सही? आप भी बताने की कोशिश कीजिए इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, भारत का निर्वाचन आयोग। भारत के राष्ट्रपति के पद को भरने के लिए निर्वाचन का आयोजन भारत का निर्वाचन आयोग करता है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला राजनीतिक अराजनीतिक राष्ट्रपति कौन थे? ऑप्शन है doctor Zakir Hussain, doctor APJ Abdul Kalam, doctor S Radhakrishnan, doctor Rajendra Prasad. Option दूसरा सही हो जाएगा। भारत का पहला अराजनीतिक राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम थे। अगला प्रश्न है, किस निर्देशक सिद्धांत पर गांधी के नैतिक दर्शन का प्रत्यक्ष प्रभाव है? ऑप्शन है समान काम के लिए समान वेतन, निःशुल्क कानूनी सहायता और सलाह की व्यवस्था, गोवध पर निषेध, ऐतिहासिक महत्व के स्मारकों की रक्षा। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, गोवध पर निषेध। प्रश्न अगला है, राष्ट्रपति ने अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की है? ऑप्शन है केवल एक बार, दो बार, तीन बार, कभी नहीं। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, तीन बार। अगला प्रश्न है, जब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के पद एक साथ खाली हो तो राष्ट्रपति पद पर अस्थायी रूप से कौन काम करता है? ऑप्शन है संसद के दोनों सदनों द्वारा नियमित कोई व्यक्ति, लोकसभा का अध्यक्ष, राज्यसभा का उपसभापति, भारत का मुख्य न्यायाधीश। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, भारत का मुख्य न्यायाधीश। जब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के पद खाली होता है तो भारत का मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति पद पर अस्थायी रूप से काम करता है। प्रश्न अगला है, नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्त निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है? ऑप्शन है चुनाव आयोग, राष्ट्रपति, संसद, संसद और विधानसभाएं। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, संसद। अगला प्रश्न है, राज्यसभा को भंग करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सक्षम है? ऑप्शन है राष्ट्रपति, सभापति राज्यसभा, लोकसभा, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद ने मौलिक अधिकारों की अपेक्षा राजनीतिक के निर्देशक सिद्धांतों को अधिक महत्व बना दिया है, अधिक महत्वपूर्ण बना दिया है? ऑप्शन है बयालीसवां संशोधन, चौवालीसवां संशोधन, बावनवां संशोधन और छप्पनवां संशोधन। तो इसमें से कौन सा उत्तर सही हो जाएगा?
ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। संविधान के बयालीसवें संशोधन ने मौलिक अधिकारों की अपेक्षा राजनीतिक राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों को अधिक महत्व बना दिया है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं। वीडियो देखने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने अभी तक Hindi Sadhan चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।